तुम्हाला खुब भाशा ये तस्ते तुमी मराठवडाचे आहे मन्जे मेरो तेलगो अड़ा मेरो चप्पेंडी नेन यकनींच वच्चन नू आमे फोलकातान मानू आमार बांगला मीष्टी और कोविता खुब भालो लागे शेहनशा अकबर और राजा पीरबल अक्सर भेश बदल कर अपने सल्तनत का मुआइना करते थे एक दिन जब वो शेहर के बाजार से गुसर रहे थे पीरबल कितना खुबसूरत कालीन है वो जी काफी खुबसूरत है हुजूर चलो जाकर पूछते हैं कि वो कितने में बेच रहा है सलाम जनाब वो नीला कालीन कितने का है वो माशलाई कोमने आश्कन शाहर काबूल बीरबल ये आदमी क्या कह रहा है कौन सी जबान में बात कर रहा है ये मैं भी नहीं समझ पा रहा हूं हुजूर जनाब हम जानना चाहते हैं कि वो नीले रंका कालीन आप कितने में बेच रहे हैं कितने का है ये क्या बोल रहा है मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है अब रुकना बेकार है चलो वापस रहने दीजे जनाब हम किसी और रोज आएंगे खरीदने बड़े अजीब बात है ये हम इस सल्तनत पर हुकूमत कैसे कर सकते हैं अगर हमें लोगों की भाशा ही ना आए हुजूर मेरे पास एक सुझाव है क्यों हम एक ऐसे आदमी को हमारे दर्बार में रखें जो कई जबान बोलता हो और उसे हमारे राज्य के शाही दुबाशा भी बना ले हम ये तो बड़ा अच्छा सुझाव है बीरबल इसे लिए हमने एक ऐसे आदमी को जो कई भाशाओं का जानकार हो अपने दर्बार में नियुक्त करने का फैसला किया है सुखदेव सिंग जी ऐसे आदमी को ढूडने का काम हम आपको सौपते हैं हुजूर आप इतमे नान रखें मैं राज्य का सबसे बहतरीन भहुभाश्य ढून लूँगा जहापना मैंने राज्य का सबसे बहतरीन भहुभाश्य ढून लिया है वो कई भाशाए सफाई और आराम से बोल सकता है आदाव जहापना मेरे नाम बहारी है और मैं दस अलग अलग भाशाय बोल सकता हूँ आपके इस काम के लिए मुझसे बहतर आदमी नहीं मिलेगा हुजूर तो फिर ठीक है लेकिन ये बताओ कि तुम कहां के रहने वाले हो और ये भी बताओ कि तुम्हारी मात्रि भाशा क्या है जहाँ पना आपके दर्वार में काफी ग्यानी लोग मौचूद है और क्योंकि आदमी की जबान उसकी असली पहचान है, क्या इस दर्वार में कोई आपके सवाल का जवाब दे सकता है? ठीक है, हम अपने मंत्रियों को इसका जवाब देने को कहेंगे सुक्देव सेंग जी, पहले आप बताईए तुम्हाला खूब भाशा ये तस्तील, पन माजय सार की मराठी तर बोलून दाख्वा साहेब, तुम्ही मराठ वडाचे आहे मन्जे, वक्त तुम्लाच्या मराठी येट आसल आसा नहीं ना? मेरु तेलुगो अडा? मीरु चप्पेंडी नेनु यका नींची वच्चयानु, मीरु गुंट्रु नींची वच्चयार कदा? आमी कोलकातार मानूस, आमी जानते चाहे जेत्तुम्ही बांगलार कोथाथ्थेके येशे चो आमार बांगला मीश्टी और कोविता खुब भालो लगे, आमी जे कोनो दिन बांगाली होते चाहे वो जहापना हमने इसे कई भाशाओं में सवाल किये हैं और हर भाशा पर इसकी जानकारी बिना किसी शक के बहतरीन है हम अब भी इसकी मातरी भाशा नहीं जान पाएं है हम्, तुम्हारा क्या ख्याल है बीरबल, तुमने कुछ ने कहा अब तक क्या तुम बाहरी की मातरी भाशा पता लगाने की कोशिश नहीं करोगे हुजूर, मुझे कल तक का वक्त दीजिए मैं तब तक आपके सवाल का जवाब पता लगा लूगा हुजूर ठीक है बीरबल, तुम्हारे पास कल तक का समय है हम जवाब जानने को बेचैन रहेंगे शुक्रिया जापना हम जवाब पता जवारे आबल, तुम्हारे बीजिए दवारे झाड़ी लूथ ये माज राच्चिने आमाँ गुम्ना चो कच्चे? भगवान बाचा बेटाके आमारा हाटे जोदी पड़े गलाव मोत के देवो बोका गाडा कोडा काने तो बीरबल, क्या तुम्हारे पास हमारे सवाल का जवाब है? क्या तुम ये पता लगा पाए कि बाहरी की असली मात्री भाशा क्या है? जी हुजूर, पता लगा लिया है तो बताओ बीरबल, बाहरी की मात्री भाशा क्या है? जहाँ पना, बाहरी की मात्री भाशा बांगला है अरे? बोलो बाहरी, क्या बीरबल सही है? विल्कुल सही जहाँ पना शाबाश भीरबल अब हमें ये बताओ कि तुमने बाहरी की मात्री भाशा की जानकारी कैसे पाई जी हुजूर कल रात मैंने अपने नौकर को बाहरी के कमरे के बास जाकर जो जो से आवाज करने को कहा जब वो सो रहे थे, मैं बाहर इंतजार कर रहा था कुछ कोशिशों के बाद बाहरी चिलाते हुए बाहर आये दर्द, आस्चरिया और गुसे की वक्त इंसान हमेशा अपनी मात्रवाशा का इस्तमाल करता है इसलिए जब मैंने उसे बांगला में चिलाते हुए सुना, तब मैंने ये गुत्ती सोल्जा ली मैं बाहरी से कल रात उसकी नीम खराब करने के लिए माफी चाहता हूँ कोई बात नहीं राजा बीरबल, आप सचमुच इस राजजी के सबसे चतुर और ग्यानी आदमी है शाबाश बीरबल, शाबाश शुक्रिया हुजूर, शुक्रिया